प्रेंस आज की वीडियो में आप रभी को बनाना से भाऊंगी एक बहुत ही ब्यूटिफुल सब प्रेंस कैं जो की बनकर तयार होने वाला है बहुत ही जल्दी और बहुत ही ब्यूटिफुल लगने वाला है इसके लिए मैं यूज करूँगी एक बॉक्स आप चाहे तो किसी भी प्रकार का कोई सब ही कार्डबोर्ड बॉक्स यूज कर सकते हैं एक मैं एक कार्डबोर्ड पीस और यूज करूँगी फ्रेंस मैं यूज करूँगी रेडियम कटर फ्लैट ब्रश एंड जो पॉंटेड होते हैं वो scale, scissor, fence, yellow, black, red and white color के fabric pen and sketch pen and इन ही की मदद से हमारा जो beautiful सा pen stand है वो बनकर तयार हो जाएगा, सबसे पहले हम इस box की जो लंबाई है उसे कम करेंगे and इसके लिए हम sketch pen लेंगे and scale से यहाँ पर marking कर लेंगे, यह देखिए, इतना हिस्सा हमें काट देना है, जैसे यह हमने sketch pen से यहाँ पर एक line draw कर ली है, उसी तरह से हम उसी distance पर यहाँ पर भी marking कर लेंगे, चारो तरफ कर लेंगे box की, and radium cuter की मदद से हम इसे काट लेंगे, friends काट ते समय आप थोड़ा ध्यान रखे, यह बहुत शार्प होता है तो आप लोगों का हाथ भी कट सकता है, इसलिए इसे थोड़ा carefully cut करना होगा, करु़ करद सकत्व पर थोड़ा यह कर लोड़ा कर सिंग le चार्पा यह बहुत शार. Oli और ज两 में, कर nearest कर दोड़ा कर दौ़ा कर लोड़ा कर रहाद पर दोड़ा मनननननननननननननननननच मेंन्निन मनननननननननननननन भवा एण फ्रेंट इस तरह से हम इस box को कट करके निकाल लेंगे फ्रेंट अब आप देख रहे हैं कि यह हमारा जो box है यह हमने काट लिया है अब हम scissor की मदद से कहीं से अगर यह uneven है तो इससे हम बराबर कर लेंगे लाइक दिस आप देख सकते हैं अब हमारा जो box है यह बराबर हो गया है फ्रेंज अब हम यह flat brush लेंगे हम flat brush लेंगे and black color का paint लेंगे and all over हम इस box को black color से paint कर देंगे ताकि इसमें जो भी इसमें जो pictures बनी हैं हम उसे hide कर देंगे black color के paint से लाइक दिस यह देखें अब मैं यहां पर बनाने वाज़ेंगे एक द्रॉइंग जो की हम अपने pen stand पे लगाएंगे तो मैं यहां पर draw करूंगी हेलो किती जोगी बच्चोंगी बपार की फेवरेट है मैं उसका यहां पर एक द्रॉइंगे प्रॉइर प्रॉइंगे प्रॉष लग्ते लेखें कर दो कर दो कर दो इसमें प्रेंस आपने बन चुका है एक बैम अगने से पेड़ लिए इसमें आप देख सकते हैं कि हमने इसमें अपने ड्रॉ बना लिया है अब मैं रेडियम कटर की मदद से इसे काट कर अलग कर लूँगी देख सकते हैं कि हमारा ये जो बॉक्स है ये जो हमने हेलो किटी बनाई है ये दोनों ही सूख चुके है अब हम फैविकॉल की मदद से हम यहाँ पर फैविकॉल लगाएंगे यहाँ पर हम यह हेलो किटी जो है इसे चिपका देंगे इस तरह से अब हम इसे सूखने के लिए रख देंगे ये देखें अब हम इसे सूखने के लिए थोड़ी देर रख देंगे फ्रेंज अब आप देख सकते हैं कि हमारा खुबसूरत सब पैन स्टेंड बनके तयार हो चुका है और यह बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है इसमें बहुत सारा इसका जो स्टोरेज है वो भी बहुत ज़्यादा है इसमें हमारे बहुत सारे पैन्स हैं जो आ गए है फ्रेंज अगर आप चाहें तो इसमें ब्रशेज या स्पून्स या आपका कोई भी कॉस्मेटिक भी आप इसमें स्टोर आराम से कर सकते हैं तो फ्रेंज अगर आपको मेरा आपका वीडियो पसंद आये तो से जाधा से जाधा लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सिंपली रूची को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूले मैं फिर मिलूंगी आपसे अपने अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए बाई